धन्यवाद मामिनिय मंत्रीजी आज के इस कारेक्रम के मात्यम से देश में रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर के एक नए युगता आरंध होने जा रहा है 508 रेलवे स्टेशनों को विश्व स्तरियर बनाने के क्रम में जिन सुविदाओं का स्रिजन किया जा रहा है आएए नजर डालते हैं इसकी जलक दिखाती एक लगू फिल्म पर मैं भारत का रेलवे स्टेशन गरीब मिडल क्लास साधारन लोग मेरे महमान होते हैं मैं सब के लिए सोचता हूँ लेकिन अंग्रेजों के जमाने से मेरे लिए सोच गरीब ही होती थी अब गरीब लोग धक्के नहीं खाएंगे तो और कौन खाएगा गरीब थोड़े ही एसी की हवा खाएगा वो तो लंबी सीधियां चड़ेगा अपने बुजर्ग माबाप को भी कश्ट से चड़ाएगा साधारन आदमी कहा एरपोर्ट से सुविधा पाएगा भले मैं देश की अर्थ विवस्था का बहुत बड़ा इंजन हूँ लेकिन मॉडन बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर तो बड़े लोगों के लिए बनेगा देश का साधारन आदमी तो स्टेशनों पर पार्किंग से लेकर हर चीज के लिए धक्के ही खाएगा चलो मान लो रेलवे स्टेशनों का उठान भी होगा तो वो भी केबल मुंबई दिल्ली में होगा कहां छोटे शहरों के स्टेशनों का नंबर लगेगा भारत के रेलवे स्टेशनों की ये कड़वी हकिकत होती थी पर इस स्थिती को बदलने का बीड़ा उठाया हमारे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जी ने स्वायम बच्पन में रेल्वे स्टेशन पर चाय बेच कर पिता का हाथ बटाने वाले बालक ने देश के हर आम नागरिक के लिए एक बड़ा सपना देखा भारत के रेल्वे स्टेशनों की काया पलट का देश के तीन रेल्वे स्टेशनों को बदल कर ये यात्रियों के सामने नए भारत की संकल्प शक्ती दिखा चुके हैं गांधी नगर का कैपिटल स्टेशन, भोपाल का रानी कमलापती स्टेशन और बैंगलूरू का सर एम विश्वेश्वर रईया स्टेशन इसी राह पर पूरे देश के 508 रेलबे स्टेशनों का पुनरविकास होने जा रहा है देखिए इस नक्षे को देश भर में आकांग शाओं तक पहुचेगी ये क्रांती जो की प्रेर ना होगी अम्रित काल में हरक्षेतर के बाकी स्टेशनों के लिए कर देशनों के लिए रहा है इसी लिए प्रधान मंत्री जी ने अम्रित काल में नए भारत के सपने को नाम दिया है अम्रित भारत स्टेशन भारत की महानता समानता और आधुनिक्ता का प्रतीक सपना बढ़ा तो फंड भी बढ़ा जो रेलवे बजट 2014 में 65,000 करोड का हुआ करता था वो आज है 2,40,000 करोड का जिस में से 508 स्केशनों के पुनर विकास के लिए दिये जा रहे हैं लगभग 25,000 करोड लक्ष यही है कि सामान्य यात्रियों को बैतर सुविदा मिले काम के लिए आना जाना आसान हो पता है अन्य देशों की तरह हमारे देश के रेलवे स्टेशन केवल रेलवे स्टेशन नहीं होते यहां इमोशन भी है यादे भी ठिठोलियां भी और राहत भी सांस्कृते का दान प्रदान के केंद्र भी होते हैं हमारे स्टेशन इतनी महान संस्कृती एवं वास्तु कला को अब प्रदर्शत करेंगे हमारे नए अमरित रेलवे स्टेशन ताकि यहां खीचे जाने वाली हर सेलफी के साथ भारत और जुड़े और जीए और खिले ऐसे स्टेशन पहले लोग विदेशों में ही देखते हैं अब भारत में भी ऐसे स्टेशन बन रहे हैं तो अब हमारे स्टेशन होंगे जानदार भी और शानदार भी यहाँ एरबोर्ट्स की तरह मल्टी लेवल पार्किंग होगी, प्रवेश निकास के अलग-अलग द्वार होंगे, यहाँ सुन्दर एग्जेक्यूटिव लाउंज, यात्री प्रतिक्षाले होंगे, यहाँ सीसी टीवी से निगरानी होगी, फ्री वाइफाई होगा, और सोच लिफ्ट और एसकेलेटर से कितने बुजुर्गों दिव्यांगों की यात्रा सुखद होंगी, अब दिव्यांगों की सुविधा के लिए हमारे स्टेशनों पर प्रेल लिपी वाले साइनेज भी होंगे, पर यावरन को भी पीछे नहीं छोड़ेंगे हमारे अमरित ये नए विक्सित स्टेशन सिर्फ स्टेशनों को ही नहीं, पूरे शहर को मौडन इंफ्रास्ट्रक्चर देंगे यात्रियों की सुविधा और बहतर मार्क दर्शन के लिए एक समान साइनेज लगाए जाएंगे अमरित स्टेशन आइकॉनिक स्ट्रक्चर के साथ सिटी सेंटर भी बनेंगे, या होंगे भविरूफ प्लाजा शॉपिंग कॉंप्लेक्सेज, बच्चों के लिए गेमिंग जोन, फूट कोड्स अमरित स्टेशन के जरिये ये सारी खुश्याएं और सुविधाएं छोटे शहरों के लोगों का भी अधिकार होंगी प्रधान मंत्री जी के परिश्रम पर देश के विश्वास का प्रतीक अमरित भारत स्टेशन आज का भारत जो ठानता है वो कर दिखाता है उस आत्म विश्वास का प्रतीक अमरित भारत स्टेशन भारत की महानता, समानता और आधुनिकता का प्रतीक अम्रित भारत स्टेशन जैहिंद प्रदान मंत्री जी से अग्रह करती हूं कि विर्वोन का बटन दबाकर 508 अम्रित भारत स्टेशनों के उनर विकास का शिलान्यास करें काषियर कुल के भाणियास काथा गवाणीयास क्या हुद्मियास काशिण अम्रित गवाणीयास के विके अग्राच शिलाई लिए प्रधानमंत्री जी से विनम्र निवेदन करती हूं कि इस एतिहासिक अफसर पर अपने प्रेरणादाई उद्बोधन से अबिपी माजा उगडा डोले बगा नीट